कि ये इंस्पिरेशन कहाँ से आती है कैरेक्टर्स की? क्योंकि यूनिक कैरेक्टर्स होते हैं, आप जिन जिन फ़िल्मों में लिख रही हैं, और अभी मैं आपसे ये भी सवाल करूँगी कि करेंटली आप क्या लिख रही हैं, लेकिन जो आपको ख्याति दिलाते हैं कि डोनर हो, piku हो, इनका सबका कहाँ से आपको ये?
सी, कुछ तो क्या होता है कि आप जैसे फिर से बोलूँगी, ज़िंदगी में कभी कहाँ कब किससे मिले, किसी की कौन सी बात रह गई दिमाग में, और फिर ज़रूरी नहीं है कि आप वही सब कुछ जिससे आप मिले वही आपने सारा कुछ लिख दिया। वो एक एक जिसे कहते हैं ना, एक सीड मिल गई आपको। एक पच्चीस साल पहले किसी से अगर मिले और उसकी कोई एक, उसका कोई एक अंदाज आपको याद रह गया, उसकी कोई हरकत आपको याद रह गई, बस उतना काफ़ी और फिर वहाँ से आप उसको डेवलप करना शुरू कर देते हैं। अच्छा अगर वो ऐसे नहीं ऐसे बोलता, ऐसे नहीं ऐसे बोलता, ये नहीं ये करता, ऐसे चलता, ऐसे खाता, ऐसे बैठता, ऐसे सोचता, वो वहाँ से एक एक आपको सीढ़ी मिल जाती है चढ़ने के लिए। वो ज़मीन है जिसके ऊपर फिर आप बिल्डअप करना शुरू कर देते हैं। एज it is कोई मिल जाए जिसको आप छाप दें कहानी में, नहीं ऐसा तो नहीं होता, लेकिन फिर भी इंस्पिरेशन अपनी लाइफ से, अपने आसपास के
और वैसे भी ढाई घंटे, दो घंटे की अमूमन फ़िल्म होती है, उसमें ऐसा तो नहीं हो सकता कि आप एक ही हाँ ऐसा नहीं होता है।
सब कुछ अपने ही बारे में लिख दें, ऐसा नहीं होता। ऐसा नहीं होता।
और कई बार थॉट्स ब्रेक भी होती हैं, पता चला आप सोच के कुछ बैठे थे, बाय द टाइम वो स्क्रिप्ट पूरी होने का है आपको लगा नहीं ये ठीक नहीं है, इसमें थोड़ा बदलाव होना चाहिए। स्ट्रॉन्ग फेमिनिस्ट रोल्स को आप कैसे अपने कैरेक्टर्स में जोड़ती हैं?
स्ट्रॉन्ग फेमिनिस्ट रोल्स, मुझे लगता है कि औरतों से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और एम्पावर्ड कोई जना है ही नहीं। मौका नहीं मिल पाता है उनको अपने आ, अपनी उस हिम्मत को दिखा पाने का। लेकिन आप अपने आसपास देख लीजिए, और ये मेरे लिए तो मतलब आ, जो आई ओपनर रहा है वो ये है कि बॉम्बे में जब आप रह रहे हैं, हम सोचते हैं कि हम बड़ी मेहनत कर रहे हैं, ऑफिसेज में जा रहे हैं और मल्टीनेशनल कंपनीज में बात रह रहे हैं, मीटिंग्स कर रहे हैं, बहुत ही हेक्टिक लाइफ लीड कर रहे हैं, या piku की लाइफ देखो कितनी टफ लाइफ है, लेकिन औरतों की लाइफ कहीं ज़्यादा टफ है और मैंने उस चीज़ को ऑब्जर्व करा है और मुझे लगता है जी।
मेरा बड़ा मन है ये सवाल पूछने का जूही आपसे। आपके साथ होता है ऐसा, आप बॉम्बे में हो, लोग आपसे मिल रहे हैं, कई लोग पहली बार भी मिलते हैं, अच्छा आप lucknow से हैं, ऐसा होता है आपके साथ? हाँ, विद एन एक्सक्लेमेशन मार्क, अच्छा आप lucknow से हैं?
<laughs> बहुत अच्छा lucknow से, जैसे मतलब कहीं आ जाए अब घर अजूबा <laughs> एक निकला है।
हाँ, बहुत छोटे शहर से, बड़ा ही
हाँ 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 नहीं नहीं ये भी होता है lucknow के बाद साइलेंस है कि कहाँ है, है कहाँ, ऐसा भी है, आज भी ऐसा होता है।
साइलेंस आ जाता। और आप जैसी तो बहुत ही कम लेखिकाएं हैं जिन्होंने अपना नाम बनाया है बॉलीवुड में, और इतने दो आपकी जबरदस्त हिट फिल्म्स रही।
किसी ने नहीं, इंडस्ट्री में एक्चुअली lucknow बहुत अच्छे से जानते हैं लोग, क्योंकि थैंकफुली मुझसे पहले कई धुरंधर एक से एक आए हैं, ले, ले, हाँ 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 नाम कमाया है ये ये हाँ हाँ शायद शायद पता नहीं।
नहीं, lucknow नहीं, lucknow से लड़की है और उसने नाम कमाया है, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। शायद हाँ नहीं बोला आपने। खैर, डायलॉग और स्क्रिप्ट लिखने में मतलब कहानी लेखनी में दोनों में से आपको क्या पसंद है? मतलब इज़ जस्ट लाइक एक बच्चा चुनना बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन
एक एक दूसरा नहीं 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 चुन सकते हैं क्योंकि दोनों एक दूसरे पे इतने ज़्यादा निर्भर हैं। कहानी का कोई मतलब ही नहीं, कहानी आपकी आगे बढ़ रही है, सिर्फ़ खाली प्लॉट से नहीं बढ़ रही है, उसके जो सीन्स हैं उससे नहीं बढ़ रही है। मैं आपके साथ क्या बात कर रही हूँ, उस हिसाब से जो कैरेक्टर निकलता आ रहा है, अगले सीन में वो क्या बोलेगा और फिर क्या बोलेगा, ये बहुत ज़्यादा तो क्या होता है कि एक्चुअली ये बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा आपने, क्योंकि कई बार आ, आ, हाँ हाँ हाँ।
ये मेरी जिज्ञासा है क्योंकि आप जब
जब लिखती हूँ मैं मैं स्टोरी screenplay डायलॉग्स एक मतलब ये तीनों एक दूसरे से जुदा नहीं है। ठीक है स्टोरी एक बेसिक मैं बोल सकती हूँ कि अलग है, लेकिन screenplay और डायलॉग्स वो एक दूसरे पे बहुत ज़्यादा निर्भर करते हैं। आपकी कहानी आगे बढ़ेगी नहीं अगर आपको ये नहीं पता कि आपके कैरेक्टर्स सोच क्या रहे हैं, कह क्या रहे हैं, बात क्या कर रहे हैं, अगली उनकी क्या लाइफ उनकी लाइफ में अगला ऐसा क्या होने वाला है, वो आपको कैसे पता लगेगा जब तक आप उस कैरेक्टर को, उस इंसान को पूरे अच्छे से अंदर तक अंदर तक नहीं जानते हो। वो आप तभी जानेंगे जब आप उसकी बात सुनेंगे।
और पर डायलॉग्स तो एक फ्लो में ही लिखने होते होंगे ना उसमें बहुत लंबे लंबे ब्रेक्स नहीं हो सकते हैं।
डायलॉग्स या नहीं हो सकते, बिल्कुल नहीं हो सकते।
और लेखनी में तो फिर भी थोड़ा बहुत ब्रेक हो जाता होगा कई बार टूट जाती है लय कई बार फ्लो नहीं रहता है कई बार कुछ ऐसा हो जाता है जिससे वो थोड़ी देर के लिए बंद हो जाता है फिर चालू होता है।
नहीं, लेकिन मैं यही बताना चाहूँगी कि मैं दोनों को अलग अलग नहीं लिखती हूँ, मैं साथ में ही लिखती हूँ। अगर जो प्रोजेक्ट्स होते हैं तो कई लोग चाहते हैं कि एक बार एक बेसिक screenplay लिख लो, लिखनी कर लो कि भाई बेसिक शॉर्ट ब्रेक डाउन क्या होगा, इस सीन के बाद क्या है, फिर क्या है, तो वो मैं नहीं लिख पाती हूँ क्योंकि मेरी कहानी तो आगे बढ़ेगी ही नहीं कैरेक्टर्स के बिना, उनको सुने बिना, उनसे कुछ कहलवाए बिना मैं आगे नहीं बढ़ सकती हूँ। मेरे लिए वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, पूरी फिल्म के प्लॉट से ज़्यादा ज़रूरी लोग हैं वो मेरी फिल्म के, जो आ, मेरे अपने, मुझे लगता है जीते जागते इंसान हैं, हाड़ मांस हड्डी खून सब है उनमें। तो वो कहने के लिए भास्कर एक फिल्म का कैरेक्टर है या piku कैरेक्टर है या विकी है या आशिमा या बीजी, मेरे लिए तो वो एकदम जीते जा, जागते इंसान है। और वो जिस दिन से उनका नाम मेरे दिमाग में आ जाता है, जिस दिन से शूली, मुझे पता चला कि शूली है, उस दिन से ये क्लियर हो गया था कि शूली ऊपर से गिर के ही उसके साथ होगा जो भी होगा, क्योंकि शूली फूल है, हर रात हर श्रृंगार का फूल पेड़ से गिरता है।